Hello Friends, मैं Geeta melwan स्वागत करती हूँ आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे वेयर राइट is available और नॉट, कि बैंक को राइट है नहीं है कि किसी के deposite अकाउंट से पैसे निकाल के किसी के लोन के अकाउंट में deposite करें। देखिए, फर्स्ट कंडीशन है हमारी, अगर deposite है सिंगल पर्सन के नेम, सिंगल पर्सन का एक deposite अकाउंट है और लोन अकाउंट है जॉइंटली विद अदर। मान लो ए पर्सन का deposite अकाउंट है और लोन अकाउंट है ए और बी दोनों का, तो क्या बैंक ए के deposite अकाउंट से निकाल कर अमाउंट लोन के अकाउंट, ए और बी के लोन के अकाउंट में deposite कर सकता है? यस, यह राइट अवेलेबल है बैंक को। देखो, ए का deposite अकाउंट है तो क्या जो लोन अकाउंट भी तो ए का है ना, ए का और बी का दोनों का है, तो ए है ना लोन के अकाउंट में, तो हम ए का अमाउंट निकाल के इस ए, ए प्लस बी में हम डाल सकते हैं। नेक्स्ट हमारा पार्टनर इन ए फर्म। अगर पार्टनर इन ए फर्म का deposite अकाउंट है, एक फर्म है उसमें से एक पार्टनर, मान लो ए एक पार्टनर है, उसका आपके बैंक में deposite अकाउंट है और उस पा-, पार्टनरशिप फर्म का लोन अकाउंट है, लोन पार्टनरशिप फर्म का लोन अकाउंट है, मान लो पार्टनरशिप, पार्टनरशिप फर्म है जो A plus B plus C, इन तीन पार्टनर की फर्म है, ये भी तो देनदार है ना, तो इसका deposite अकाउंट है, तो ए का अमाउंट हम deposite से निकाल के लोन के अकाउंट में जमा कर सकते हैं, ये भी राइट है अवेलेबल। नेक्स्ट हमारा सिंगल नेम। अगर ए का deposite अकाउंट है और उसी ए का लोन अकाउंट है तो उस अका-, उस deposite अकाउंट से अमाउंट निकाल के हम लोन के अकाउंट में जमा कर सकते हैं, यस, ये राइट भी अवेलेबल है। नेक्स्ट है हमारा प्रोप्राइटर। अगर प्रोप्राइटर का deposite अकाउंट है और प्रोप्राइटरशिप फर्म का लोन अकाउंट है, जो प्रोप्राइटर है वो इसका भी प्रोप्राइटरशिप फर्म का पार्टनर है, तो प्रोप्राइटरशिप में भी उसका पैसा जमा कर सकते हैं अगर वो प्रोप्राइटर का लोन अकाउंट है, ये राइट भी हमारे पास अवेलेबल है। नेक्स्ट हमारा जॉइंट फॉर्मर और सर्वाइवर। अगर एक जॉइंट अकाउंट है फॉर्मर और सर्वाइवर, फॉर्मर और सर्वाइवर ऑपरेशन, ऑपरेशन का मतलब है जब तक फॉर्मर जिंदा है तब तक वो फॉर्मर ही एक्टिव, अ, ऑपरेट करेगा अकाउंट को, जब उसकी डेथ हो जाएगी तो उसके बाद जो सर्वाइवर है वो उस अकाउंट को ऑपरेट करेगा। जैसे फॉर्मर ऑपरेट कर रहा है इस अकाउंट को, तो फॉर्मर का ही लोन अकाउंट है, तो हम फॉर्मर के deposite को निकाल के फॉर्मर के लोन के अकाउंट में deposite कर सकते हैं, ये राइट भी अवेलेबल है। नेक्स्ट है हमारा जॉइंट अकाउंट। मान लो हमारा जॉइंट अकाउंट है ए और बी का, ए और बी का दोनों का जॉइंटली ऑपरेट करते हैं अकाउंट में, और लोन अकाउंट एक का है, तो पैसा तो दोनों का है ना, और लोन अकाउंट एक का है, तो दोनों के पैसे को निकाल के एक अकाउंट में हम जमा नहीं कर सकते, तो ये हो गया not available.
नेक्स्ट है हमारा पार्टनरशिप फर्म। अगर एक पार्टनरशिप फर्म का हमारे पास डिपॉजिट अकाउंट है, मतलब दो तीन पार्टनर हैं, उनका एक डिपॉजिट अकाउंट है और लोन अकाउंट सिर्फ एक पार्टनर का है, तो हम दो तीन पार्टनर का पैसा निकाल के सिर्फ एक पार्टनर के लोन अकाउंट में जमा नहीं कर सकते, ये होगा नॉट अवेलेबल। नेक्स्ट हमारा ट्रस्ट। अगर ट्रस्ट का एक ट्रस्ट है, उसका डिपॉजिट अकाउंट है और एक ट्रस्टी है, उसका लोन अकाउंट है, तो ट्रस्ट के पैसे को एक सिंगल पर्सन के अकाउंट में थोड़ी ना हम जमा कर सकते हैं, तो ये होगा हमारा नॉट अवेलेबल। Thank you.